Assam rifles की ओर से डायरेक्ट रिक्रूटमेंट एक्टिवेट की गई है। ये रैली है 2024 की, इसमें टेक्निकल और ट्रेडमैन की पोस्ट जारी किया गया है। ये आप कब से इसमें रैली में शामिल होंगे और ये फॉर्म आप कब से अप्लाई करेंगे। इसमें टोटल 1425 वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। ये आपकी जो फॉर्म है अक्टूबर में एक्टिवेट हो जाएगा, रैली स्टार्ट हो जाएगा। ग्रुप बी और ग्रुप सी की इसमें आपको पोस्ट मिलेगा। ये मेल और फीमेल दोनों के लिए वैकेंसी है। सबसे पहले आपको ऑनलाइन ये फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा, इसके बाद आपको रैली में जाके शामिल होना पड़ेगा। फॉर्म के बारे में जानते हैं, ये वैकेंसी असम राइफल्स की ओर से एक्टिवेट की गई है। ये फॉर्म में आपको ट्रेडमैन और टेक्निकल की पोस्ट मिलेगी। ये एडवर्टीजमेंट नंबर है जो कि 2024 की ये रैली एडवर्टीजमेंट है। टोटल इसमें आपको 1425 वैकेंसी पोस्ट मिलेगा। ये रैली 1 अक्टूबर 2024 से स्टार्ट किया जाएगा। सिलेक्शन होने के बाद ऑल इंडिया में आपको ये जॉब करना पड़ेगा। ऑनलाइन इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे जो कि ये डिफेंस कैटेगरी की पोस्ट है। असम राइफल्स के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके फॉर्म को फिल करेंगे। स्टार्ट डेट और लास्ट डेट ये दोनों अभी जारी नहीं हुआ है, अभी नोटिफाइड सुन है, जल्दी जारी हो जाएगा। इसका जो रैली का डेट है, रैली जो स्टार्ट होगा फिजिकल टेस्ट के लिए 1 अक्टूबर 2024 को होगा। इसमें ग्रुप बी में अगर आप फॉर्म फिल करेंगे तो दो सौ रुपीज़ पेमेंट करेंगे। ग्रुप सी में अगर आप फॉर्म फिल करते हैं तो सौ रुपीज़ पेमेंट करेंगे। एस सी, एस टी और female and E ex service man के लिए कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। ऑनलाइन आप इस फॉर्म की जो फ़ी है वो कंप्लीट करेंगे। 18 से 23 वर्ष के लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसमें आपको कई प्रकार की पोस्ट मिल जाएंगी, जैसे ब्रिज और रोड। इसमें 18 से 23 वर्ष की उम्र मांगी गई है। लगभग सभी पोस्ट के लिए 18 से 23 वर्ष का एज मांगा गया है। इसमें सफाई कर्मचारी की पोस्ट मिल जाएगी, टीचर की पोस्ट मिल जाएगी, ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन की पोस्ट मिल जाएगी, रेडियो मैकेनिक की पोस्ट मिल जाएगी, आर्मोर की पोस्ट मिल जाएगी और laboratory assistant, nursing assistant, veterinary field assistant, आया की और वाशरमैन की यहाँ पे आपको पोस्ट मिल जाएगा। जिस भी पोस्ट के लिए आप फॉर्म फिल करना चाहते हो उसे सिलेक्ट करके आप फॉर्म फिल करेंगे। किसमें कितना कितना पोस्ट है देखिए यहाँ पे बताया गया है। आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं उसमें कितना आपके पोस्ट मिलेंगे वो यहाँ पे निर्धारित की गई है, तो आप इसे एक बार चेक कर सकते हैं। फॉर्म फिल करने के लिए देखिए ब्रिज और रोड के लिए फॉर्म फिल करते हैं, इसमें मेल और फीमेल दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसमें मैट्रिक्स की क्वालिफिकेशन मांगी गई है। रिकॉग्नाइज बोर्ड के द्वारा या तो यूनिवर्सिटी के द्वारा आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके साथ आपके पास डिप्लोमा की इंजीनियरिंग कोर्स होनी चाहिए सिविल की, तभी आप इसमें आवेदन फॉर्म को अप्लाई करेंगे। यदि आप टीचर के लिए फॉर्म फिल करेंगे तो आपके पास ग्रेजुएशन की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, उसके साथ माध्यमिक इन संस्कृत या आपके पास भूषण इन हिंदी की सब्जेक्ट का आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। सफाई कर्मचारी के लिए सिर्फ 10वीं की क्वालिफिकेशन मांगी गई है रिकॉग्नाइज बोर्ड के द्वारा। क्वालिफाइड होते हैं तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन के लिए फॉर्म फिल करेंगे तो इसमें मैट्रिक्स की क्वालिफिकेशन मांगी गई है, यानी कि 10वीं की क्वालिफिकेशन रिकॉग्नाइज बोर्ड के द्वारा होनी चाहिए।
और उसके साथ दो साल की आपके पास इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट यानी कि आईटीआई की कोर्स होनी चाहिए, जो कि ट्रेड जो मांगा गया है रेडियो एंड टेलीविज़न का या इलेक्ट्रॉनिक्स का होनी चाहिए, रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट के द्वारा होनी चाहिए। अगर आपके पास बारहवीं की क्वालिफिकेशन है, उसके साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट है तो भी पर आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ये क्वालिफिकेशन रिकॉग्नाइज बोर्ड या यूनिवर्सिटी के द्वारा होनी चाहिए। अगर आप रेडियो मैकेनिक के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं तो इसमें दसवीं की क्वालिफिकेशन मांगी गई है रिकॉग्नाइज बोर्ड के द्वारा। उसके साथ डिप्लोमा की कोर्स होनी चाहिए जो कि रेडियो एंड टेलीविज़न टेक्नोलॉजी की कोर्स होनी चाहिए। यदि ये नहीं है तो आपके पास इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड के द्वारा आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, या तो टेलीकम्युनिकेशन के द्वारा होनी चाहिए, या तो कंप्यूटर के द्वारा होनी चाहिए, या तो इलेक्ट्रिकल की आपके पास ट्रेड वाइज ये पोस्ट होनी चाहिए। इनमें से कोई भी ट्रेड के द्वारा आपके पास डिप्लोमा की क्वालिफिकेशन है दसवीं के साथ, तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आपकी जो क्वालिफिकेशन है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव होनी चाहिए, या तो गवर्नमेंट के द्वारा या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये क्वालिफिकेशन होना चाहिए। अगर आपके पास बारहवीं की क्वालिफिकेशन है या उसके समकक्ष में कोई क्वालिफिकेशन है और आपके क्वालिफिकेशन में पचास परसेंटेज है, इसके बाद फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ सब्जेक्ट है, तो भी पर आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आर्मोर के लिए अगर आप फॉर्म फिल करते हैं तो इसमें दसवीं की क्वालिफिकेशन मांगी गई है रिकॉग्नाइज बोर्ड के द्वारा। अगर आप लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए भी फॉर्म फिल करते हैं, इसमें भी दसवीं की क्वालिफिकेशन मांगी गई है। रिकवरी व्हीकल मैकेनिक के लिए फॉर्म फिल करेंगे तो दसवीं की क्वालिफिकेशन चाहिए, इसमें आईटीआई के सर्टिफिकेट भी चाहिए। इसके साथ आपके पास व्हीकल मैकेनिक की कोर्स होनी चाहिए या तो ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होनी चाहिए इस फॉर्म को फिल करने के लिए। अगर आप ड्राफ्टमैन के लिए अप्लाई करते हैं, आपके पास बारहवीं की क्वालिफिकेशन चाहिए, उसके साथ तीन साल की आपके पास डिप्लोमा की कोर्स होनी चाहिए आर्किटेक्चर की। ये आपकी क्वालिफिकेशन पॉलिटेक्निक कॉलेज के द्वारा होनी चाहिए। सर्वेयर के आईटीआई के लिए फॉर्म फिल करते हैं तो दसवीं की क्वालिफिकेशन चाहिए, उसके साथ आईटीआई की क्वालिफिकेशन चाहिए इस ट्रेड के द्वारा। इसमें एलिजिबिलिटी और पोस्ट किन किन लोग के लिए जारी किया गया, जैसे ये मेल और फीमेल दोनों के लिए है, ये सिर्फ मेल के लिए है, ये सिर्फ मेल के लिए, ये दोनों के लिए है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे कि उसमें दोनों के लिए है या सिर्फ मेल के लिए या फीमेल के लिए है। इसमें हवलदार और राइफलमैन, ये सारे पोस्ट यहाँ पे देखिए रैंक वाइज बताया गया है। इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा, सबसे पहले आपका फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा, इसके बाद आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। ये टेस्ट क्वालिफाइड करेंगे तो इसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा, इसके बाद आपके स्किल टेस्ट लिए जाएंगे, इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किए जाएंगे, इसके बाद मेडिकल टेस्ट होने के बाद आपका इसमें होगा सिलेक्शन। अब फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में आपकी क्या-क्या चीज़ इसमें लिया जाएगा, तो सबसे पहले इसमें आपकी रनिंग होगी। मेल के लिए जो रेस करनी है पाँच किलोमीटर की रेस करनी पड़ेगी, चौबीस मिनट में ये रेस कंप्लीट करना पड़ेगा।
फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर की रेस करनी पड़ेगी, साढ़े आठ मिनट में इसे कंप्लीट करना पड़ेगा। अलग स्टेट के जो लोग रहेंगे उनके लिए अलग अलग रेस यहाँ पे देखिए दिखाया गया है। तो अपने एरिया का यहाँ पे आप रेस चेक कर सकते हैं कि कितना आपको दौड़ना पड़ेगा। इसके बाद आपकी हाइट ली जाएंगी, ये सारे डिटेल्स आपको उसमें लिया जाएगा। इसके बाद ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, जो स्किल टेस्ट है वो लिया जाएगा। जो स्किल टेस्ट के लिए फॉर्म फिल करेंगे वही ये स्किल टेस्ट देंगे, बाकी सभी के लिए इसमें नहीं रहेगा। इसके बाद रिटन एग्जाम सभी के लिए होगा। रिटन एग्जाम आपका 100 नंबर का ये क्वेश्चंस रहेगा। E W S, general, O B C, S T, इसमें जो पासिंग मार्क रहेगा 33 और 35 परसेंटेज। बट यही है इसमें कि आपको ये मार्क दिखाया जा रहा है, लेकिन आपको इसमें ज़्यादा हाईएस्ट मार्क लाना पड़ेगा। इसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, एग्जामिनेशन जब कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा, इसके बाद आपको ट्रेनिंग के लिए कॉल लेटर भेजा जाएगा। तो ये सारा प्रोसेस है। आप फॉर्म फिल कब से करेंगे इसका अभी डेट निर्धारित नहीं हुआ है, जैसे ही डेट निर्धारित होता है तो हम आपको बताते हैं। ऑफिशियल ये Notification है, इसे अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। ये ऑफिशियल assam rifles की ओर से Notification जारी किया गया है। फिलहाल गाइस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो लाइक और शेयर कीजिएगा। एंड गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।